श्री शिवाय नमस्ते दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे हनुमान जन्मोत्सव कब मनाया जाएगा, क्या पूजा विधि होती है, क्या हमें उपाय करने चाहिए जिससे संकटों से मुक्ति मिले। दरअसल हनुमान जी को संकटों के देवता माना गया है और कहते हैं कि जो कोई भी श्रद्धा सच्चे मन से उनकी पूजा करता है, पाठ करता है, सभी पाप उनके नष्ट हो जाते हैं। और हनुमान चालीसा तक जो होती है उसमें इतनी शक्ति होती है, यदि लगातार आप 11 या 21 दिन तक आप लगातार विधि विधान से हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो आपकी सभी मनोकामना पूरी होती हैं। अब बात कर लेते हैं हनुमान जन्मोत्सव की। दोस्तों, आठों सिद्धियों और नौ निधियों के दाता हनुमान जी का जन्म चैत महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि यानी कि रामनवमी के ठीक छह दिन बाद हुआ था। इसी उपलक्ष्य में हर साल चैत शुक्ल की पूर्णिमा तिथि को हनुमान जन्मोत्सव मनाया जाता है। दोस्तों, जयंती जयंती बोलते हैं लोग, जन्मोत्सव होता है। जयंती उन लोगों की मनाई जाती है जो लोग मर जाते हैं। हमारे हनुमान जी तो आज भी जीवित हैं। और दोस्तों हनुमान जी आज भी धरती पर सह शरीर मौजूद हैं और जीवित लोगों के अवतरण दिवस को जयंती कहा जाता है। और इस पावन दिन को मारुति नंदन की पूजा आराधना करने से सभी संकट दूर हो जाते हैं। जान लेते हैं पूजा विधि। दोस्तों, औरतों के लिए पूजा पाठ वर्जित होता है। हनुमान जी की सभी चीजें बताऊंगी, क्या कार्य आपको भूल कर भी नहीं करने हैं और हनुमान जी की पूजा की क्यों कब कब निषेध होती है, हर चीज इस वीडियो में बताऊंगी। लास्ट तक बने रहिएगा। अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जो आगे वीडियो मिलती रहे। कमेंट में हर हर महादेव, जय बालाजी महाराज जरूर लिखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले जन्मोत्सव के दिन आपको क्या है, सुबह को सबसे पहले स्नान कर लेना है। साफ कपड़े पहन लें, कटे फिटे वस्त्र नहीं होने चाहिए आपके, बिल्कुल साफ शुद्ध होने चाहिए, धुले हुए वस्त्र पहनने हैं। बजरंगबली के समक्ष व्रत का संकल्प लें। अगर व्रत नहीं कर रहे हैं तो पूजा का संकल्प लें। और इस दिन दोस्तों, अगर आप पीपल के पत्ते या किसी जो वैसा होता है आग का पत्ता, उस पर श्री राम या तुलसी के पत्ते से लिखकर माला पहनाते हैं अपनी मनोकामना कहते हुए, तो बहुत ही जल्दी पूरी होती हैं। तो एक ही दिन पहले तोड़ लाइए, उस दिन मत तोड़ना, एक दिन पहले तोड़ के ले आइए। इस दिन दोस्तों पीला या लाल रंग का जो वस्त्र होता है उसको धारण करना बहुत ही शुभ माना गया है। बजरंगबली की मूर्ति या प्रतिमा को लकड़ी की चौकी पर स्थापित कर ले, जिस पर पहले से ही पीले रंग का वस्त्र बिछाओ। फिर बजरंग बली के समक्ष घी का दीपक जलाएं। जल छिड़क कर कच्चा दूध, दही, घी और शहद मिलाकर बजरंगबली का अभिषेक करें। इसके बाद बजरंगबली को लाल या पीले रंग का कपड़ा, कलावा, फूल, धूप, अगरबत्ती और दिया आदि अर्पित कर विधि पूर्वक पूजन करना चाहिए। आखिर में हनुमान जी की आरती करें, चालीसा का पाठ जरूर करें। हनुमान जी से भूल चूक के लिए क्षमा भी जरूर मांगें। साथ ही आशीर्वाद पाने की कामना करें। इस दिन हनुमान भक्तों को हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, सुंदरकांड और रामायण का पाठ करना चाहिए। इससे संकटों से, जीवन में आने बड़े बड़े संकटों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, बजरंगबली को आप जो है पुरुष स्नान कराएं और स्त्रियों को प्रतिमा छूना वर्जित होता है। इसलिए हनुमान जयंती के दिन राहु काल का भी विशेष ध्यान रखें, इसे शुभ नहीं माना जाता है और राहु काल में बजरंगबली की पूजा भी नहीं करनी चाहिए, इससे पूजा निष्फल हो जाती है। ठीक है, अब भूल कर भी हनुमान जी की पूजा सूतक के समय भी नहीं करनी चाहिए। सूतक तब माना जाता है जब परिवार में किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। सूतक मृत्यु से तेरह दिन तक मान्य होता है। हनुमान जयंती पर बजरंगबली की पूजा करते हैं तो लाल पीले वस्त्र धारण करें, काले सफ़ेद आपको नहीं पहनने हैं। अगर घर में कोई खंडित मूर्ति है तो उसकी पूजा आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। तस्वीर कहीं से कटी फिटी हुई है तो उसे भी हटा दें। हनुमान जयंती के दिन घर में कलेश ना बनाएं और प्रिय माहौल रखें अपने, और ऐसा करने से शनि का प्रकोप होगा अगर आप लड़ाई झगड़ा करते हैं। और हनुमान जयंती के दिन सोने से भी बचना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए। बता देते हैं हनुमान जयंती कब पड़ेगी। दोस्तों, हनुमान जयंती इस साल चैत्र शुक्ल पूर्णिमा तिथि के शुरुआत हो रही है 23 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार को प्रातः तीन बजकर पच्चीस मिनट पर होगी। इसके साथ इसका समापन 24 अप्रैल 2024 दिन बुधवार प्रातः पाँच बजकर अट्ठारह मिनट पर होगा। उदय तिथि को देखते हुए इस बार दोस्तों हनुमान जयंती 23 अप्रैल को मनाई जाएगी, यानी कि बहुत ही शुभ संयोग में आ रही है। मंगलवार पड़ने वाला है। मंगलवार की वजह से पड़ने की वजह से इसका महत्व और भी बढ़ जाता है। माना जाता है कि हनुमान जी की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति को परेशानी से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख शांति बनी रहती है। बस इतना ही। वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।